वाल्ड कॉप होकी 2023 राउर केला में 4,800 करोड खर्चा हो रहा है वर्ल्ड's biggest stadium बाप्रे नमस्ते दोस्तों मैं हूँ बाइकर टूरी सुर्जिया और वाल्ड कॉप होकी 2023 ओडिशा में होने जा रहा है जनवरी 13 से 29 तारिक तक और ये कलिंगा स्टेडियम भूबनेश्वर और बिट्सा मुंडा स्टेडियम राउर केला में खेला जाएगा आएए देखते हैं कितने जोरों से तयारी चल रही है और इस वक्त राउर केला चमक रहा है और ये ओडिशा को एक बहुत अच्छा माइलेज देने वाला है 2021 में इंडियान मेंस होकी टोक्यो ओलिम्पिक्स में ब्रोज मेडल जिता था उसका बाद इंडिया बहुत आगे तरक्की कर रहा है होकी में और गमेंड़ पोडिशा इसको स्पोंसर कर रहा है इस वक्त आप जो देख रहे हैं ये है वाटर स्पोर्स कमप्ले करेंटली इंडिया वर्ल नमबर सिक्स है रैंकिंग में और यहां पे एक पानपोस हाइज स्कूल है जो की इंडिया का नमबर वन स्कूल है होकी में और गमेंड़ पोडिशा इसलिए रावर केला को चुना है जो की एक होकी बेल्ट है ओडिशा का और जारातर प्लेयर यही से ही जाते हैं और लगबग 4,800 करोड रुपया खर्चा हो रहा है सारे रस्ते बदल रहे हैं सारे दिवार में पैंटिंग हो रहा है और ब्योटिफिकेशन हो रहा आए शहर का काफी कुछ मोडिफिकेशन हो रहा है जैसे पांथनिवास बन रहा है स्पोर्स कंपलेक्स बन रह सारे स्पोर्स एक्टिविटीज भी चलेगा, स्प्रिंक्लर्स भी है और वाटर स्कूटर्स भी है, में कई सारे इंडोर स्पोर्स कंप्लेक्स भी बने और मेजद ध्यांचान साहब का एक बहुत अच्छा स्टैच्व भी बनाया है, इस वत आप देख रहे हैं, दिवार जैसे फूड कंप्लेक्स भी बहुत अच्छे तरीके से रगाया गया है, यहां तक की आपका जो टॉडट है पब्लिक टॉडट उसमें भी बहुत अच्छे से कलरिंग किया गया है, देखिए किस तरह से एक flyover का दिवार को भी paint किया गया है और यह है जो भेंडिंग जोन जिसको की अभी अभी बनाया जा रहा है और सहर का कोई भी ऐसा दिवाल नहीं है जिसको की खाली छोड़ा गया हो और इस तरह से मतले कि चमक रहा है राउर्कला जो की हिंदुस्तान में बोड़ी सा करना दोशन करेगा बाइकर टूरिस्ट शोट जाए